नियम 377 के अधीन मामले सभा पटल पर रखने की इजाज़त दी जाती है मान्य ग्रम अंती जी मान्य अध्यक्जी भारतिय सेना को नागा लेंड के मौन जिले के तीजित क्षेत्र में तीरू गाओं के पास उग्रवादियों की आवाजाही की सुचना मिली थी इसके आधार पर सेना के 21 पेरा कमांडों के एक दस्ते ने दिनांग 4 बार 2021 की साम को संदीक्द क्षेत्र में अम्बूस लगाया था अम्बूस के दोरान एक वहन अम्बूस के स्थान के समिप पहुचा उसे रूखने का इसारा और प्रयास किया गया रूखने की बजाए वहन द्वारा उस जगह से तेजी से निकलने का प्रयास किया गया जिसके उपरांत इस आसंका पर कि वहन में संदिक विद्रोही जा रहे थे वहन पर गोली चलाई गई जिससे वहन में सवार 8 व्यक्तियों में से 6 व्यक्तियों की मृत्ति हुई बाद में ये गलत पहचान का मामला पाया गया जो दो लोग गायल हुए थे उन्हें सेना द्वारा ही इलाज हे तु नद्दी की स्वास्त केंद्र में ले जाया गया यह समाचार प्राप्थ होने के बाद स्थानिक गामिनों ने सेना की टुकडी को घेर लिया दो वहनों को जला दिया और उनपर हमला किया इसके परिणाम सरुप सुरक्सा बलके एक जवान की मृत्जी हो गई तथा कई अन्य जवान गायल हो गये अपनी सुरक्सा में तथा भीड को तितर-बितर करने के लिए सुरक्सा बलों को गोली चलानी पड़ी जिससे साथ और नागरीकों की मृत्ति हो गई तथा कुछ अन्य गायल हो गई स्थानिय प्रसाशन और पूलिस ने स्थीति को सामान्य करने के प्रयास किये हैं अभी स्थीति तनाव पुन लेकिन नियंत्रण में बनी उली पूलिस महा निर्देशक नागालेन और आयुक नागालेन ने दिनाग 5 बार 21 को गटना स्थर का दोरा किया ताजित पूलिस स्थाने में गटना के बारे में प्राथमी की दर्ज की गई है और मामले की गंभीरता को ध्यान में रखते हुए इस मामले को राज्य अपराद पूलिस टेशन को जांच के लिए स्वांप दिया गया है इस संदर में एक विशेज जांच टीम SIT का गठन किया गया है जिसे एक माह के अंदर जांच पूरी करने के निर्देश दिये गए हैं उपरोत गठना के पस्चात दिनांग 5-12-21 की साम में लगबग 200 लोगों की उद्वेलित भीड ने मोन सहर में असम राइफल की कंपनी ओपरेटिंग बेस पर तोडफोर की भीड ने सीयोबी के मकान में आग लगाई जिसके उपरां असम राइफल की टुकुडी को भीड को तितर बितर करने के लिए गोली चलानी पड़ी इसके कारण एक और नागरिक की मृत्य हो गई और एक अन्य गायल हो गया प्रभाविक सित्र में किसी और अप्रिय गटना को रोकने के लिए अत्रिक तुबलों की तेहनाती कर दी गई है सेना की तीन कोर मुख्याले द्वारा एक प्रेश वक्तव्य जारी किया गया है जिसमें नीर्दोस नागरिकों की दुखद मृत्यू के गटना करम पर अत्यादीत दूख सेना द्वारा व्यक्त किया गया है सेना द्वारा इन दुरुभाग्यपून मृत्यु के कारण, कारणों की जांच उच्चतम स्तरपर की जा रही है और कानून के अनुसार सम्मूचित कारेवाही की जाएगी घटना की सुचना मिलने पर मैंने ततकाल नागेलेंड के गवर्नर और मुख्य मंत्री जी से संपर किया गरू मंत्राले द्वारा भी नागेलेंड के मुख्य सचीव और पुलिस महादिर्देरसक से संपर किया गया कल पुरे दिन स्थीती को मोनिटर किया गया, गुरू मंत्राले द्वारा तुरंत पुर्वत्तर के प्रभारी अपर सचीव को कोहीमा बेजा गया, जहां उन्होंने आज सुबे नागेलेंड आजे सरकार के मुख्य सचीव एवं अन्य वरिष्ट अधिकारियों और अर्ध सैन इक बलो के वरिष्ट अधिकारियों के साथ बैठक की, स्थीती का विष्टार पूर्ण समिक्सा की है, ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि सिग्र सामान्य स्थीती बहाल हो, यह नीने लिया गया है कि सभी एजंचियों को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि विद्रियों के खिलाप अभ्यान चलाते समय भविश्य में ऐसी कोई दुर्भाग के पुर्ण गटना की पुन्रावुर्ति न हो सरकार स्थिती पर शुक्ष्मता से नजर रख रही है और शेत्र में सांती और सोहाद सुनिशित करने के लिए आवसकता अनुसार जरूरी उपाय भी किये ज लागू की है भारत सरकार नागालेन में हुए इस दुर्भाग्यपुन घटना पर अत्यनत खेद व्यक्त करती है और मुतकों के परिवारों के प्रती गहरी सम्वेदना व्यक्त करती है